बाधा एक आवश्यक विषय वाणी पीडिया से यदि कोई अपने जीवन के अंत में सफलता प्राप्त करना चाहता है तो कृष्ण को याद करने की प्रक्रिया आवश्यक है। इसलिए व्यक्ति को लगातार लगातार महामंत्र का जप करना चाहिए। hare krishna hare krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। भगवान चैतन्य ने सलाह दी है कि व्यक्ति को एक पेड़ की तरह सहनशील होना चाहिए। तरोरिव सहिष्णुना। hare krishna का जाप करने वाले व्यक्ति के लिए बहुत सारी बाधाएं हो सकती हैं, फिर भी इन सभी बाधाओं को सहन करते हुए व्यक्ति को hare krishna hare krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे का जाप करते रहना चाहिए, ताकि उसके जीवन के अंत में उसे पूरा लाभ मिल सके। कृष्ण चेतना का srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स इम्पीडमेंट श्रेणी में देखा गया है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित आठ उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उद्धरण। इसलिए एक भक्त जो परिणामी कार्यों से पूरी तरह से मुक्त नहीं हुआ है, उसे गंभीरता से कृष्ण भावनामृत में कार्य करना जारी रखना चाहिए, भले ही इतनी सारी बाधाएं क्यों न हों। जब ऐसी बाधाएं उत्पन्न हो तो उसे केवल कृष्ण के बारे में सोचना चाहिए और उनकी दया की आशा करनी चाहिए। यही एकमात्र सांत्वना है। भक्ति का अमृत दस मकान प्राप्त करने, भूमि पर कब्जा करने, बच्चे पैदा करने और समाज में प्रमुख बनने की इच्छाएं, समुदाय और जन्म स्थान के प्रति स्नेह और धन की लालसा, जो सभी मायावी या भ्रामक सपनों की तरह हैं, एक इंसान को घेर लेती हैं और वह इस प्रकार जीवन के वास्तविक उद्देश्य, आत्म प्राप्ति की दिशा में उसकी प्रगति में बाधा आती है। श्रीमद् भागवत दो दशमलव सात छः। जब कोई महामारी रोग होता है तो एंटीसेप्टिक टीका व्यक्ति को ऐसी महामारी के आक्रमण से बचाता है। इसी प्रकार भगवान विष्णु को अर्पित किया गया भोजन और फिर हमारे द्वारा ग्रहण किया गया भोजन हमें भौतिक स्नेह के प्रति पर्याप्त रूप से प्रतिरोधी बनाता है, और जो इस अभ्यास का आदी है उसे भगवान का भक्त कहा जाता है। इसलिए कृष्ण भावनामृत में एक व्यक्ति जो केवल कृष्ण को अर्पित भोजन खाता है, अतीत के भौतिक संक्रमणों की सभी प्रतिक्रियाओं का प्रतिकार कर सकता है, जो आत्म साक्षात्कार की प्रगति में बाधा है। bhagavad gita तीन दशमलव एक चार। जब कोई अपनी सारी संपत्ति से वंचित हो जाता है तो उसकी शारीरिक चमक निश्चित रूप से कम हो जाती है। लेकिन यद्यपि बलि महाराज ने सब कुछ खो दिया था, फिर भी वे भगवान वामनदेव को संतुष्ट करने के अपने दृढ़ संकल्प में दृढ़ थे। bhagavad gita में ऐसे व्यक्ति को स्थित प्रज्ञ कहा जाता है। मायावी ऊर्जा द्वारा प्रस्तुत सभी कठिनाइयों और बाधाओं के बावजूद एक शुद्ध भक्त कभी भी भगवान की सेवा से विचलित नहीं होता है।
श्रीमद्भागवत आठ दशमलव दो एक अट्ठाईस। अपनी पत्नी को अच्छे कपड़े पहने हुए देखकर कोई भी पारिवारिक व्यवसाय के बारे में बहुत गंभीरता से सोच सकता है। जब कोई व्यक्ति पारिवारिक मामलों को लेकर बहुत अधिक चिंतित रहता है तो वह अपने पारिवारिक कर्तव्यों का अच्छी तरह से निर्वहन नहीं कर पाता है। इसलिए पत्नी को प्रेरणा स्रोत माना जाता है और उसे पति की बुद्धि को दुरुस्त रखना चाहिए ताकि वे पारिवारिक जीवन के मामलों को बिना किसी बाधा के मिलकर आगे बढ़ा सकें। श्रीमद्भागवत चार दशमलव दो सात दो। प्रिय राजा, आपके यज्ञ के निष्पादन में बाधा डालने के प्रयास के कारण इंद्र की शक्तियां पहले ही कम हो चुकी हैं। हम उन्हें वैदिक मंत्रों से बुलाएंगे जिनका प्रयोग पहले कभी नहीं किया गया और वे अवश्य आएंगे। इस प्रकार हम अपने मंत्र के बल से उसे अग्नि में डाल देंगे क्योंकि वह तुम्हारा शत्रु है। श्रीमद्भागवत उन्नीस अप्रैल अट्ठाईस। आसपास की परिस्थितियों के कारण सभी प्रकार की बाधाओं के बावजूद वह स्वचालित रूप से भक्ति सेवा में लगा रहता है और धीरे धीरे आगे बढ़ता है जब तक कि वह एक बार फिर से पूर्ण नहीं हो जाता। बिल्वमंगल ठाकुर अपने पिछले जन्म में एक उन्नत भक्त थे, लेकिन अपने अगले जीवन में वे बहुत पतित हो गए और एक वैश्या से आसक्त हो गए। श्रीमद्भागवत पाँच दशमलव एक पाँच। हम ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि इस तरह की उन्नति का इस भौतिक संसार में उलझे जीव की समस्याओं से कोई लेना देना नहीं है। दुर्भाग्य से आधुनिक मनुष्य अपने उलझाव को नहीं समझता है और वह कितना निंदित है, न ही वे यह जानता है कि अगले जीवन में उसे किस प्रकार का शरीर मिलेगा। आध्यात्मिक दृष्टिकोण से एक महान राज्य, सुंदर पत्नी और अद्भुत भौतिक गतिविधियां सभी आध्यात्मिक उन्नति में बाधाएं हैं। श्रीमद्भागवत पाँच दशमलव एक सैंतीस।